तो आज पीएंगे हम नीट तो पेग के लिए पहले डालेंगे दो क्यूब आइस और बाखे डालेंगे अपना एक लार्ज असी है तो आज मैं आई हूँ दिल्ली वालों के फेवरेट कैफे यानि के बिग चिल कैफे और यह दिल्ली में शाथ 25 सालों सिंग की मनोपली है फोर ब्लोगर ऐसा कुछ ने है यहां पर वेटिंग हमेशा रहती है बढ़ हमें भी थोड़ा वेट करना पड़ा बढ़ हमें टेबल मिल गए तो चलो जल्दी से खाते है खाना यम यम सा यह है बिक्चिल का बर्गर यह है मश्रूम बर्गर आप देख सकते हो काफी थिक पैटी है और इसके इंदर इतने सारे प्याज लेटेस और टमेटो और चिपोटले सॉस है इनका जो बन है यह काफी फ्यूट लग रहा और इननने यह येलो बेल पेपर भी डाले हुए पान सो रुपेगा यह बर्गर है यह पान सो रुपेगा और साथ में पटेटो वेजिस भी ह है कि मुझे लग रही बहुत तेज भूक तो जल्दी से खा लेते हैं तो फिर एक बाइट लेके देखते कितना बढ़ी है पनीर और मश्रूम की पैटी हैं काफी बढ़ी हैं इस यूज बर्गर काफी बढ़ी है फ्रेशली बेक बंस है और जो अंदर पैटी आप देखो इ वेजिटेबल लवर्स के लिए तो यह हैं अगर आपको वेजी बर्गर पसंद देना तो आपको यह बहुत बढ़िया लग यह बहुत अमेजी है मजा आ गया और मेने एक और चीज मगवाई है वह खाने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूं तो चलो फिर वेट करते हैं तो आज पीएंगे हम नीट तो पेग के लिए पहले डालेंगे दो क्यू बाइस और बाखी डालेंगे अपना एक लार्ज असी है तो गाइस यह है मेरा पैग प्राइट पेप्सी है यार चीर्स टू फ्राड़े नाइट तो गईस मैं आपको दिखाने वाली हूं दिल्ली का सबसे चीजी पास्ता एट सबसे ओल्डेस रेश्टरांट इन डेली मतलब इससे पुनान रेश्टरांट नहीं है और इससे बढ़िया रेश्टरांट दिल् वो हो यह देखो गया एक बड़ी चीज़ पूल देखो इससे बढ़िया पास्ता कहीं नहीं मिलने वाला जल्ली से खाके बताती हूं कि अधिक लिटरली गाइज इसके अंदर हैं 10,000 क्यालरीज इतना बढ़िया पास्ता है इतना चीजी और यह बेसिकली यह पहने वोटका पास्ता आपको जो मिलता है विक्चल में आप उसको बेक कर वासके और यह ऐसे मिलता है आपको थोड़ा सा ताइम लगते इस पास्त कि मज़ा आजएगा इस फेवरेट फास्ता एट बिक्चल इसक्संड़ेट सेवनड़ेट के आट पास होगा यह मुझे एक्जाक प्राइस नीपता मैं इस्रिप्शन में लिख दूंगी बढ़िया पास्ता और मुझे आज कुछ क्यालरीज वाला खाने का बहुत मनता तो म लेकिन टोटली वर्थ इट है ठीक है मज़ा आ गया बहुत हुसा इतना चीजी पास्ता इससे जादा चीजी पास्ता मैंने तो नहीं खाया और इतना बढ़िया बहुत दिन बाद आज में बिक्चल आई वैसे मुझे बिक्चल जादा पसंद नहीं है तू भी रहुनी ओने इनका खाना बहुत चीजी चीजी से लगते लेकिन अज बहुत दिन बाद आके ना काफी बढ़िया लगा